क्या आपकी याददाश्त कम होने लगी है? क्या आप कई बार ऐसा समझते हैं कि आपके हाथ में चाबी होती है और आप चाबी को ही ढूंढ रहे होते हैं? कई बार आप कार को लॉक कर देते हैं लेकिन फिर भी चेक करते हैं कि लॉक हुई या नहीं। इसी प्रकार घर का ताला या आपकी कभी गैस, घर में गैस आपने अभी ऑफ करी और नीचे जाके महसूस करते हैं, अरे मैंने वो गैस ऑफ करी या नहीं करी। इसी तरह अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अभी आपने कुछ कंटेंट याद किया और थोड़ी देर बाद ही आपको लगने लगा शायद मैं भूल गया हूं। अगर इस प्रकार की आपको कोई भी सिम्टम्स लग रहे हैं तो समझिए आपका माइंड की याददाश्त है वो नीचे आने लगी है। ऐसे तो फॉरगेटफुलनेस ईश्वर का दिया हुआ एक गिफ्ट भी है, कुछ चीजें तो आपने भूलनी होती है, लेकिन जब आपका माइंड ये कहने लगे कि मैं पासवर्ड भूल गया, मैं चाबी भूल गया, मैंने चीज कहाँ रखी थी, मैंने अभी कोई कंटेंट याद किया फिर भूल गया, तो समझिए आपकी याददाश्त जाने लगी है। इसके लिए क्या करें, आज मैं आपको थ्री ऐसे हैक्स देने वाला हूं जो आपकी याददाश्त को कम से कम 10x प्रोडक्टिविटी, जिसको हम कहते हैं 10 गुना बढ़ा देंगे। यस, इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं तो जरूर मेरे वीडियो, वीडियो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और जरूर बेल आइकन दबाएं सो that मेरे वीडियो का आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन भी पहुंचे। आइए शुरू करते हैं ये वीडियो। दोस्तों, बहुत बुरा लगता है जब आपको ये महसूस होने लगे कि मेरी याददाश्त पहले जैसी नहीं है, और ये डाउट और ये चिंता आपकी याददाश्त को कई गुना कम कर देगा और आपको इस स्थिति में लेके जाएगा जहां आपको लगेगा कि इसी रेट से अगर मेरी याददाश्त कम होने लगी तो एक दिन ऐसा नहीं हो कि मैं अपने आप को ही भूल जाऊं, अपने दोस्तों को भूल जाऊं और रास्तों को भूल जाऊं। और दोस्तों, ये एक बीमारी भी है, तो इससे बचने के लिए हम क्या करें? इससे पहले कि ये हमारे माइंड की मेमोरी को, जो दुनिया का सबसे बड़ी मशीन है, ईश्वर का सबसे बढ़िया बड़ा हुआ गिफ्ट है, बड़ा गिफ्ट है, उसको इससे पहले कि वो खराब कर दे, आइए शुरू करते हैं और हम इसका एक श्योर एंड सर्टेन, जो एक हंड्रेड परसेंट प्रूव्ड मेथड है, उसको अप्लाई करते हैं। तो नंबर वन दोस्तों, interest. आप देखेंगे जो लोग स्पोर्ट्समैन है, क्रिकेटर्स है, छह सात घंटे चालीस पैंतालीस डिग्री टेम्परेचर में वो खेलते हैं, लेकिन उनको थकान नहीं होती, उनको सिकन नहीं होती।
कई बार आप देखेंगे कई लोग माउंटेनियरिंग करते हैं, पहाड़ों पर चढ़ते हैं, आठ घंटे दस घंटे वो मेहनत करते हैं, लेकिन दिमाग में एक परसेंट भी ये नहीं लगता कि मैंने इतनी मेहनत करी। दोस्तों, जिस चीज में आपको interest होगा, अगर आप साइंस में interest है, मैथ में interest है, किसी चीज को सीखने में interest है, तो आपका माइंड उसको एंजॉय करेगा और वो चीज आपके माइंड में सीमेंट होती चली जाएगी और आपको वो जो interest है, वो जो कंसंट्रेशन है, वो आपका इतना बढ़ जाएगा कि चीजें आपको एक बार में याद होने लगेंगी। तो सबसे पहला है interest बढ़ाइए और चेक करिए नहीं है तो वो क्यों नहीं है। नंबर टू, interest के बाद दोस्तों आता है आपका एक इतनी बड़ी एक आर्ट है जिसको हम कहते हैं music. आप देखेंगे कि जितने भी पहले हमने right brain ड्रिवन लोगों की बात की थी, जितने भी right brain ड्रिवन लोग वो क्या करते हैं, वो म्यूजिकल होते हैं, उनको music में interest होता है। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर हमने अपनी इमेजिन इमेजिनेशन बढ़ानी है, याददाश्त बढ़ानी है, तो हमें music सीखना चाहिए। जैसे ही आप music सीखेंगे तो music का और इमेजिनेशन का एक संबंध है। और बताऊं मैं आपको कि music में एक ख्याल गायकी होती है, ख्याल गायकी। इसका मतलब ये है कि उस music में जो वो गाना है उसको कितनी तरह से आप उतार चढ़ाव पैदा कर सकते हैं, उसको इमेजिनेशन कहते हैं। और जिसका जितना अच्छा इमेजिनेशन उतना अच्छा वो गायक बनता है। तो इसका मतलब आप music सुनते हैं या music आप सीखना शुरू करते हैं, कोई इंस्ट्रूमेंट सीख सकते हैं, हारमोनियम सीख सकते हैं, तबला सीख सकते हैं। आजकल बहुत एक चलन है गिटार सीखने का, गिटार सीखिए, बट music सीखने से आपकी याददाश्त का सीधा लिंक है। और तीसरा दोस्तों, मेक ए स्टोरी। ये प्रैक्टिस करिए। मैंने ये प्रैक्टिस किया और मुझे अद्भुत चमत्कारिक फायदा हुआ। I am sharing, I am sharing my experience. Five चीज कोई भी लिख लीजिए और उनकी फिर एक स्टोरी बनाइए। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको पांच चीजें बताता हूं, elephant, train, tiger, water bottle और स्नेक। तो पहला क्या है? एलिफेंट। दूसरा क्या? ट्रेन। तो इमेजिन करिए कि ट्रेन को एलिफेंट खींच रहा है, ट्रेन को एलिफेंट खींच रहा है। तो सबसे पहले क्या आ गया? एलिफेंट। एलिफेंट को के पीछे क्या लगा है? ट्रेन को खींच रहा है। तीसरा क्या है हमारा? टाइगर। एंड इमेजिन सिंपल कि ट्रेन में टाइगर बैठा है। फिर चौथा क्या है? वाटर बॉटल। इमेजिन कि उस टाइगर के हाथ में वाटर बॉटल है। और पांचवा क्या है? स्नेक। सिंपल कि उस उस ट्रे उस बॉटल के अंदर क्या है, इमेजिन करें स्नेक। तो सबसे पहले क्या हो गया हमारा एलिफेंट। एलिफेंट किसको खींच रहा है? ट्रेन को। ट्रेन में कौन बैठा है? टाइगर। टाइगर के हाथ में क्या है? वाटर बॉटल। और वाटर बॉटल में क्या है? स्नेक। तो दिस वे दोस्तों आप पांच पांच चीजों का लिस्ट बनाएं and make your own story. That is the creation. And moment you experience this, moment you practice this, आप देखेंगे कि आपकी इमेजिनेशन पावर, आपकी याददाश्त की पावर 10x नहीं, you will enjoy the new levels of your memory and you will enjoy the new life. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो कमेंट करके मुझे, मुझे बताएं, जस्ट डू कमेंट, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों शेयर करें सो दैट आपके दोस्तों को इसका फायदा हो सके। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।